नमस्कार बच्चों स्वागत है आपका हमारे चैनल NB Classes में तो वीडियो शुरू करने से पहले दिये गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें नमस्कार बच्चों स्वागत है आपका हमारे चैनल NB Classes में बच्चों आज के इस टॉपिक में हम जानेंगे तुगलक वन्श के तीसरे सुल्तान फिरोशः तुगलक के बारे में फिरोश्या तुगलक जो की तुगलक वंश के तीसरे सुल्तान थे और इन्हें सुल्तान बनने के लिए किसी भी प्रकार का कोई कतले आम नहीं करना पड़ा इस तरह से ये किस्मत वाले सुल्तान रहे थे इनका जन 1309 इस्वी में और इनकी इम्रत्यू 1388 इस्वी में हुई और इन्होंने काफी लंबे समय तक शाषन किया जिसकी अवधी थी 1351 से 1388 इस्वी बच्चों मोहमद तुगलक जिन्होंने अपनी वसियत या अपनी इच्छा में कह दिया था कि मेरे बाद मेरा चचेरा भाई फिरोश शाह तुगलक सुल्तान बने ऐसे में जब मोहमद तुगलक की मृत्यू 1351 इस्वी में सिंध के अभियान के दौरान रास्ते में ही थर्टा नामक इस्थान के पास हो गई तो उनके सरदारों और अमीरों ने फिरोश तुगलक का राज्य भिशेख वही थर्टा के पास कर दिया और इनका जो दुबारा से राज्य भिशेख किया गया वो अगस्त 1351 इस्वी में दिल्ली में किया गया इस तरह से फिरोश शाह तुगलक का दो बार राज्य दिलक किया गया बच्चों इनके जो समय के इतिहासकार थे बरनी वो लिखते हैं कि स्वर्गे सुल्तान मोहमत तुगलक ने फिरोश शाह तुगलक को अपना उत्राधिकारी मनोनीत कर दिया था यानि कि वो अपने जीते जी ही अपना उत्राधिकारी बना कर गए थे तो इस तहे से इनकी इस बात का समर्थन करते हैं इनही के समय के अन्य इतिहासकार शम्स ए सिरास अफिक और इनकी इस बात के आधार पर ही हम ये तथ्थे निकालते हैं कि महमत तुगलक ने अपना उत उत्राधिकारी फिरोश शाह तुगलक को बनाया था बच्चों फिरोश शाह तुगलक जिसके बारे में कहा जाता है कि यह बहुत धार्मिक कटर था लेकिन इसने अपनी इस बुराई को अपने विभिन कार्यों के द्वारा छुपा दिया और इतिहास में इसे उदार शाशक क के रूप में जाना जाता है यानि कि इसने प्रजाहित में बहुत सारे कारे किये और इसके इनहीं कार्यों की वज़े से इसे अंग्रेज अधिकारी हैंडरी इलियट ने सल्तनत काल का अकबर कहा है अकबर मुगलकाल के अकबर के बारे में तो आप जानते ही होंगे तो वैस तही अगर आपसे कोई पूछे कि सल्तनत कालीन अकबर किसे कहा गया है तो बच्चों वो फिरोश शाहतुगलक को कहा गया है फिरोश शाहतुगलक ने बच्चों सयद उस सलातीन की उपाधी धारण की थी और ये अपने आपको खालीफा का नाइब कहता था नाइब यानी सहायक या प्रतिनिधी तो इस तरह से खलीफा का पद इसके बारे में भी आप चानते ही होंगे जो इसलाम में सबसे बड़ा पद होता है वो खलीफा का पद होता है यानि मुहमद सहाब के जो अनुयाई थे उनमें जो सबसे बड़ा पद था वो खलीफा का पद था और फिरोश शहतुगलक ने अपने आपको खलीफा का प्रतिनिधी घोशित कर दिया था बच्चों इसने अपने सीहासन पर बैठने के साथ ही अन्य सुल्तानों की तरह सामराज्य विस्तार की नीती नहीं अपनाई बलकि सामराज्य विस्तार की नीती का इसने त्याख कर दिया यानि उसे छोड़ दिया क्योंकि ये जन कल्यान के कारे करना चाहता था और इसका एक दूसरा नजर्या भी था ये समझता था कि अगर युद होगा तो युद में दोनों तरफ ही मुस्लिम सेना मारी जाए की और मैं नहीं चाहता की मेरे धर्म के लोग मारे जाए इसलिए इसने युद्ध की नीती त्याग दी थी लेकिन फिर भी एक सुल्तान होने के नाते कई बार इसे युद्ध करने पड़े बच्चो इसके शाशनकाल में बंगाल में विद्रो हुआ था आपको याद ही होगा कि गाजी गया सुद्धिन तुगलक के समय में भी बंगाल में विद्रो हुआ था लेकिन गाजी गया सुद्धी ने उसे सफलता पूर्वक दबा दिया लेकिन फिरोशा तुगलक भी क्या ऐसा कर पाया? नहीं बच्चो, फिरोशा तुगलक ऐसा नहीं कर पाया इसने बंगाल के विरुद दो अभियान किये जिसमें पहला अभियान इसका हाजी इलियास सम्शुदिन के विरुद था लेकिन अपनी ही कम्यों के कारण ये उससे हार गया और जो इसका दूसरा अभियान था वो हाजी इलियास सम्शुदिन के बेटे सिकंदर के विरुद था लेकिन यहां भी यह अपनी उसी नीती के करण हार गया कि मैं अपने ही धर्म के विक्ती का बुरा नहीं कर सकता तो इस तरह से यह अपने इन दोनों ही अभियानों में बुरी तरह से ऐसफल रहा लेकिन इसने इसकी परवा नहीं की बच्चों हम ये जान ही गए कि फिरोष तुगलक एक सामराज्यवादी सुल्तान नहीं था लेकिन इसने सुल्तान रहते हुए बहुत सारे कारे किये जिनके अच्छे और बुरे प्रभाव दोनों ही जनता पर पड़े जिनके बारे में हम यहां जानेंगे फिरोष शाने बच्चों कई परिवर्तन किये उनमें से ही एक परिवर्तन ये था कि अब तक जो योगिता के अधार पर सैना में नियुक्ति होती थी उसे इसने हटा दिया यानि इस पद्दती को इसने बंद कर दिया इसने अब क्या किया इसने ये किया कि इसने इस सरकारी और सैना की नोकरी को वन्शा नुगत बना दिया यानि सैनिक का बेटा सैनिक बनेगा और उसके लिए किसी भी प्रकार की योग्यता आदी की जाँच नहीं की जाती थी इससे क्या हुआ बच्चों इससे इसकी सैना शक्तिशाली नहीं रही क्योंकि सैना के लिए जो जरूरी गुण होने चाहिए वो इसके सिपाईयों में नहीं रहे और कारण या परणाम ये रहा कि आगे चल कर इसके बाद तुगलक वन्ष का पतन होने लगा बच्चों फिरोश्या तुगलक ने अन्य सुल्तानों वाली गलती नहीं की इसने अपने जीते जी ही अपने बेटे फते खांक को अपना उत्राधिकारी बना दिया और सिकों पर अपने नाम के साथ ही इसने अपने बेटे का नाम भी अंकित करवाया आपको याद ही होगा गाजी गया सुद्दिन तुगलक को मरवाने में महमद तुगलक का नाम आता है तो ये सारी चीजें ये देख चुका था और ये नहीं चाहता था कि इसका बेटा भी इसके खिलाफ किसी प्रकार का शड़ियंत्र करे इसलिए इसने अपने जीते जी ही अपना उत्राधिकारी बना दिया बच्चों फिरोशा तुगलक को सामराज्य विस्तार का शोक तो नहीं था लेकिन इसने भवन निर्मान का लामें अतियधिक रूची दिखाई फिरोशा ने बच्चों कई नई शहरों का निर्मान भी करवाया जिन में से मुख्य रूप से आते हैं हिसार फिरोजा फिरोजाबाद जोनपूर वै फतेहबाद फतेहबाद जो इसने अपने बेटे फतेह खां की लिए या उसकी नाम से बनवाया था और जोनपूर अपने भाई महमद तुगलक जिनका वास्तिक नाम जूना खा था उनकी याद में बसाया था इस तरह से इसने नई शहरों का निर्मान करवाया और अपने सामराज्य का विस्तार इसने इन छेत्रों में किया इसके अलावा बच्चों ये एतिहासिक चीजों के महत्व को भी समझता था शायद इसी लिए इसने टोपरा और मेरट से अशोक इस्तम दिल्ली में स्थापित करवाया ये चाहता तो अन्य सुल्तानों की तरह उन्हें तोड़ भी सकता था लेकिन इसने ऐसा नहीं किया इन्हें सुरक्षित यहां स्थापित करवाया लेकिन जो इसके वदवान थे वो उस पर लिखे लेक को नहीं पढ़़ पाए लेकिन ना सही नहीं पढ़़ पाए तो लेकिन इसने इनका सनक्षन तो किया जिससे हम अशुक के इतिहास के बारे में जान सके बच्चों इसकी अलावा इसकी जो अन्य उपलवदी थी उनमें थी हासी और सिर्सा की छेत्र में पानी की कमी को दूर करना आज के समय में ये दोनों ही शहर हर्याना राज्ये में इस्तित है यहां पे जो पानी की समस्या थी उसे दूर करने के लिए इसने नहरों का निर्माण करवाया हम इससे पहले पढ़ चुके हैं कि गाजी गया सुद्दिन तुगलक ने सबसे पहले नहरों का निर्माण करवाया और उसमें विस्तार किया फिरोश शहा तुगलक ने बच्चो इसके अलावा इसने एक नहर सतलश नदी से दिपालपूर तक बनवाई और दूसरी नहर यमुना नदी से सिर्मुर के पास बनवाई सिर्मुर जोकी वर्तमान हिमाचल परदेश में इस्तित है फिरोश शह तुगलक ने बच्चो अपने क्रिशी छेत्र में उपज वरधी करने के लिए और अकाल से निपटने के लिए विभिन योजनाई बनाई और इन सब योजनाओं के बीचे जो मुख्य उद्देशे था व तो इसकी अच्छे विचार के रूप में हम कह सकते हैं इसके अलावा फिरोश तुगलक जिसे इतिहास में एक कटर सुनी मुसल्मान के रूप में जाना जाता है लेकिन इसकी एक कमजोरी बच्चों ये रही कि इसने अपने आपको कटर वादी इसलामिक अमीरों के हाथों म इसमें सौप दिया इसमें सौपने का मतलब ये है कि उनकी इच्छा के विरुदिये कोई भी काम नहीं करता था और उनके इशारों पर ही इसके सारे कारे होते थे बच्चों इसने विभिन कारों को समाप्ट किया लेकिन इसके साथ ही इसने एक नई वैवस्ता शुरू की जो कि इससे पहले के किसी भी सुल्तान ने नहीं की थी कौन सी होगी वो वैवस्ता बच्चों वो वैवस्ता थी कि इसने ब्रहमनों के उपर भी जजिया कर लगा दिया और तो और इसने अपने ही मुस्लिम शाखा जो की शिया के नाम से जानी जाती है आप जानते ही है कि मुस्लिम धर्म दो शाखाओं में विभाजी थे जिसे हम सुनी और शिया के रूप में जानते हैं ये खुद तो सुनी था लेकिन इसने शिया समर्थक विचार धारा के लोगों को मृत्युदर्ण तक भी दिया था जबकि ये उसी के धर्म के शाखा के रूप में इस्था पित थे लेकिन सिर्फ विचार धारा में मत्भेद था और इस मत्भेद के कारण शिया समर्थक लोगों को इसने मृत्युदर्ण दिया बच्चों इसने जो विभिन प्रकार के कर थे जिनके संख्या इसके समय लगभग 24 थी इसने उन 24 करों को सिर्फ 4 करों में बदल दिया और तो और इसने जो गैर इसलामिक सजाएं थी उन्हें भी बंद कर दिया और इसने जो चार मुख्य कर रखे उनके नाम है खराज, जकात, खम्स, जजिया इन चारों करों के बारे में मैं आपको यहां बताऊंगे खराज जो की एक प्रकार का भूमी कर था जो सभी प्रजास से लिया जाता था दूसरा कर आता है बच्चों जकात यह सिर्फ मुस्लिम प्रजास से लिया जाता था और जो तीसरा कर था वो था खम्स यानी जो लूट का धन होता था लूट का धन कैसे आएगा दूसरे राज्ये पे जो आकरमन किया जाता है या जो सैनिकों के द्वारा लूट मार की जाती थी अन्य छेत्रों में तो उनसे खंस के रूप में कर लिया जाता था और जो चौथा कर था वो था जजिया जो सिर्फ गैर इसलामिक प्रजा से लिया जाता था तो विशेश रूप से गैर इसलामिक प्रजा में कौन सी प्रजा आती थी वह आती थी हिंदू प्रजा तो इस तरह से इसने ये चाल कर ही निर्धारित कर रखे थे इसकी अलावा बच्चों इसे एक विचित्र शोक भी था वह विचित्र शोक ये था कि इसे किसी भी सुल्तान ने इतनी अधिक संख्या में दास नहीं रखे थे और इन दासों की जो संख्या थी इसके समय वो लगभग थी एक लाख अस्सी हजार और इन दासों के रख रखाव इनकी वेवस्था इनकी हर आवश्यक्ताओं को पूरा करने के लिए इसने एक विभाग भी बनवाया और उस विभाग को जानते हैं हम दिवान ए बंदगान के नाम से तो इस तरह से यह अपने दासों से बहुत सनहें रखता था और उनके लिए बहुत अच्छी वेवस्था इसने करवा रखी थी इसके अलावा बच्चों इसे एक शोक और था और वो इसका जो शोक था वो था इसकी बागानी कृशी में रूची होना इसने इस रूची के कारण बहुत से बागानों का निर्मान करवाया या बहुत से बागान लगवाए और दिल्ली में इसके द्वारा कई बागान लग तो इस तरह से हम देखते हैं बच्चों कि इसने जहां सामराज्य का विस्तार तो नहीं किया लेकिन अन्य छेत्रों में इसने बहुत सारे कारे किये और इन कारियों को करते हुए असी वर्ष की आयू में इसकी रमजान के मुकदस महीने में 1388 इसवी में मौत हो गई और इसके बाद इसका जो सामराज्य रहा वो पतन के मार्क पर चलता गया इस तरह से बच्चों फिरोशा तुगलत ने अपने सामराज्य का विस्तार तो नहीं किया लेकिन इसने बहुत सारे जन कल्यानकारी किये जिसमें से विशेश रूप से आता है क्रिशी छेत्र में नहरे बनवाना और नए शेहरों का निर्मान करवाना और विशेश रूप से रोगियों के लिए स्वास्थे सेवाएं उपलत करवाना और इसके बाद के जो सुल्तान हुए वो थोड़े थोड़े समय के लिए सुल्तान बनते गए और पतन के मार्क पर अग्रिसर होते गए क्योंकि इसने अपनी सैना को सुध्रड नहीं रखा माना युद्ध ना करें लेकिन सैना को तो मजबूत रखना चाहिए जो इसने नहीं किया और इसकी गल्ती को इसके उत्राधिकारियों को भुगत ना पड़ा तो इसके बाद बच्चों जो सुल्तान बने उनके नाम है तुगलक शह, अबू बक्र शह, नासुरुद्दीन महमद शह, अलाउदीन शिकंदर सह और नासुरुद्दीन महमूद सुल्तान और बच्चों नासुरुद्दीन महमूद सुल्तान इसके वंश का अंतिम सुल्तान था और इस अंतिम सुल्तान को सबसे बहंकर आक्रमन का सामना करना पड़ा और वो सबसे बहंकर आक्रमन था तेमूर लंका जिसने भारत में विशेश रूप से दिल्ली पर 1388 में इस्वी में आक्रमन किया और पूरी दिल्ली को तहस नहस कर गया और उसने लूट मार में कहीं किसी से धर्म के आधार पर भेद भाव नहीं किया जो जहां मिला उसे मार दिया जहां जो संपत्ति मिली उसे लूट लिया गया और इस तरह से इसके शाशनकाल में लोगों को बुरी तरह से हताहत होना पड़ा और इसी के साथ आपके तुगलक वंश का अंत भी होने लगा और जब नासुरदीन महमूत की 1412 इस्वी में मौध हो गई तो इसी के साथ तुगलक वंश का भी अंत हो गया और दिल्ली सल्तनत में एक नए वंश की स्थापना हुई और इस नए वंश को सयद वंश के नाम से जाना गया जो की दिल्ली सल्तनत का चोथा वंश था इस वंश के बारे में बच्चों हम अपने अगले वीडियो में जानेंगे आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इससे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल NB Classes को सब्सक्राइब करें धन्यवाद जैहिंद